नमस्कार। सिंगापुर इवेंट में कुछ ऐसे लोग आए थे जो सिर्फ मुझे paisa bolta hai से जानते हैं। वे paisa bolta hai कि सब्सक्राइबर्स हैं। मुझे बहुत खुशी हुआ। अगली इवेंट मैं अबू धाबी में कर रहा हूँ। जो भी एमिरेट्स में रहते हैं और paisa bolta hai कि सब्सक्राइबर्स हैं और मुझे मिलना चाहते हैं, मैं उनसे मिलने के लिए तैयार हूँ और खुश भी हो जाऊँगा। अगर इनफ लोग आते हैं तो हम सेपरेटली इंग्लिश या हिंदी में इवेंट करेंगे। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं अबू धाबी में तो नीचे दिए व्हाट्सएप नंबर या ईमेल में मुझसे संपर्क करें। मेरे टीम से कोई आपसे संपर्क करेगा। नमस्कार, फिर paisa bolta hai मैं आपका स्वागत है। मैं Anand Srinivasan. आज मार्केट 80 पॉइंट ऊपर उठी खुलने में और उसके बाद बराबर नीचे आ गई, 20 या 30 पॉइंट नीचे, फिर से ऊपर गई, फिर से नीचे आई, अब ऊपर ट्रेड हो रही है। जब मैं बात करने के लिए तैयार हो रहा हूँ, नीचे ऊपर जा रही है। अभी 80 पॉइंट ऊपर है। बैंक निफ्टी भी ऊपर है, लेकिन जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कल अमेरिका में इतना बढ़िया हुआ तो आज भी बढ़िया होगा, वो नहीं हो रहा है। क्या हो रहा है कि एक लेवल के ऊपर एफ आई एस बेच रहे हैं, एक लेवल नीचे आने से डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स खरीद रहे हैं। सो इस खींचतान में मार्केट एक नैरो रेंज में ट्रेड हो रही है, नहीं इधर ऊपर ब्रेकआउट हो रही है या नीचे ब्रेकआउट हो रही है। अब थोड़े मैनेजर्स ऐसे भी हैं, म्यूचुअल फंड मैनेजर्स, जो बोल रहे हैं कि अभी मार्केट बहुत एक्सपेंसिव है। हरीश कृष्णन जो आदित्य बिरला म्यूचुअल फंड्स की चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हैं, लगभग बयालीस बिलियन डॉलर मैनेज कर रहे हैं। उन्होंने मनी कंट्रोल में बोला था कि मार्केट स्पेशली मिड कैप और स्मॉल कैप बहुत एक्सपेंसिव है और वे वैल्यू की तरफ माइग्रेट कर रहे हैं। बेसिकली बोल रहे हैं कि वो अपना पोजीशंस नैरो करते जा रहे हैं क्योंकि किसी को भी पता नहीं कैसा एंड आएगा। गोल्ड का दाम बहुत स्टेबल है, लगभग 6,700 रुपया के आसपास है, तो नीचे ऊपर जा रही है 10 रुपया इधर उधर, लेकिन फ्लैट है। फ्लैट होने का मुख्य कारण ये है क्योंकि पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने बाइंग बंद कर दी पिछले 4 महीने में। अगर अगले हफ्ते के बिगिनिंग में एक रेट कटाई तो बहुत बड़ा असर गोल्ड में नहीं होगा, गोल्ड को बढ़ावा देने के लिए दो या तीन रेट कट चाहिए, उसके बाद ही गोल्ड का दाम में बढ़ोतरी आएगी। अभी गोल्ड कंसिडर करने के लिए बहुत अच्छा मौका है। अगर People's Bank of China market में री एंट्री करती है तो रेट ऊपर जाएगी। सो एक floor level Bank of China के कारण आ गई है और जो ऊपर होने हैं वो जब रेट कट्स आएंगे वो ज़रूर ऊपर आ जाएंगे। यही हाल है मार्केट का। कल अमेरिका में लगभग दो परसेंट इंडेक्स ऊपर गई थी। आज बिगिनिंग में जापान नीचे आई, उसके बाद रैली होकर ऊपर गई है। तो आज ये सब होने के समय में आज की ताज़ा खबर क्या हो रही है? अगर आप सबको लॉटरी खेलने की शौक है तो आप बजाज हाउसिंग फाइनेंस को अप्लाई कर सकते हो। बजाज हाउसिंग फाइनेंस की IPO सड़सठ रुपया से लेके सत्तर रुपया में होगी। वो सत्तर रुपया ही समझिए आप, और वो 214 शेयर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। ये शेयर लॉटरी में डिसाइड होगी किसको कितना शेयर आने का है। अगर आपका भाग्य अच्छा है और शुक्र दशा चल रहा है तो आपको लॉटरी लग सकती है। अगर लॉटरी लगाई तो ये दुगना हो सकती है। 130 रुपया तक का लिस्टिंग कंफर्म्ड है। अगर आप इसको 130 रुपया में बेचेंगे तो भी आपको लाभ मिलेगा। लगभग 3600 करोड़ नया कैपिटल कंपनी में जाएगा। 3000 करोड़ एग्जिस्टिंग प्रमोटर स्टॉक बेच रहे हैं। ये स्टॉक में डेफिनेटली बहुत एक्सपेंसिव है, हीरो की सुई है, लेकिन एंट्री इसी लेवल में होगा, इससे स्टॉक ज़्यादा बढ़ेगा। लेकिन अलॉटमेंट का कोई गारंटी नहीं है। अगर आपका भाग्य अच्छा रहा तो आपको स्टॉक मिलेगा। अगर आप चाहे तो इस स्टॉक को रख सकते हो, नहीं तो आप उसको क्विक प्रॉफिट में बदल सकते हो। दूसरा न्यूज़ है कि एथर मोटर स्कूटर्स ने भी IPO लॉन्च किया है। उसमें भी लगभग कुछ पैसे कंपनी को जाएगा और एक बड़ा चंक 2.2 करोड़ शेयर्स जो प्रमोटर्स और एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स हैं वो मार्केट में ऑफलोड करेंगे। ये इसीलिए इंटरेस्टिंग है क्योंकि हीरो मोटर्स के पास बहुत बड़ा ब्लॉक ऑफ स्टॉक्स है, लगभग 45%। क्या हीरो इसमें बेचेगा नहीं बेचेगा, इसको देखने वेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर हीरो ने नहीं बेचा तो ये सबसे बड़ा चंक ऑफ शेयर्स हीरो के पास ही रहेगा और हीरो उसके बाद इसको अक्वायर करता या नहीं, अगले आने वाले चार पाँच साल में इसे हम वेट कर कर ही गेज कर सकते हैं। लेकिन ये ओला से बेहतर स्टॉक है, ये भी लॉटरी लगेगा। अगर आपको लॉटरी लग गया तो अच्छा है। ये दोनों शेयर्स में आपका भाग्य आपके साथ दिया तो लिस्टिंग डे में आप अच्छा गेन्स कमा सकते हैं।
और स्टॉक्स भी फंडामेंटली सिक्योर हैं। एक का प्रमोटर बहुत स्ट्रांग है और दूसरा तो प्रमोटर बहुत स्ट्रांग है, कंपनी भी बहुत प्रॉफिटेबल है। बजाज हाउसिंग फाइनेंस ने 1738 करोड़ का प्रॉफिट पिछले साल किया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए इन दोनों स्टॉक में। टाटा स्टारबक्स ने अनाउंस किया है कि वो शुगर फ्री सिरप्स भी लॉन्च करेंगे। टाटा स्टारबक्स को कॉफ़ी पीने वाले लगभग 100 से 200 रुपया मिनिमम एक ग्लास कॉफ़ी के लिए खर्च करते हैं और शायद उनमें से अनेक लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं, तो उनको कैटर करने के लिए ये प्रोडक्ट उन्होंने लॉन्च की है। टाटा मोटर्स ने अपने एसयूवी कार्स में अप टू 2 लैक्स की डिस्काउंट दी है। मतलब है कि हर गाड़ी हर वेरिएंट में 2 लाख नहीं मिलेगा, टॉप एंड कार्स में 2 लाख तक मिल सकती है। ये ऑफर फेस्टिवल सीजन में चलेगा और depending upon dealer location and stock उसे दिया जाएगा। तो ये फडा का महेश सिंघानिया ने भी यही मांगा था, क्योंकि उनका दावा था 7,80,000 गाड़ियां डीलर के पास तक हैं और लगभग 80,000 करोड़ का स्टॉक पड़ा है। अगर वो स्टॉक नहीं बिका तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा और स्टॉक नहीं खरीद सकते हैं। उन्होंने सोसाइटी ऑफ इंडियन ऑटोमोबाइल से अपील की है कि वो मैन्युफैक्चरर से बात करें और स्टॉक डंपिंग को बंद करें। इन्फोसिस में 2020 में एम्प्लॉयज़ और कुछ एंटिटीज़ के अगेंस्ट ऑर्डर्स पास हुई थी कि आप मार्केट में ट्रेड नहीं कर सकते हो, लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन के बाद पता लगाया कि वो इनसाइडर ट्रेडिंग नहीं है, वो सारी रेस्ट्रिक्शंस लिफ्ट किए गए हैं। जब ये मार्च 2020 में ये एलिगेशंस आया, हमने अपने Sister Channel MoneyPechu में 600 के आसपास में इस स्टॉक को कंसिडर करने के लिए बोला। अगर आपने कंसिडर किया तो आपको 3 गुना का लाभ हो जाता और लगभग 200 रुपया डिविडेंड में मिल जाता। ये रहा इन्फोसिस के बारे में न्यूज़। टाटा ने धोलेरा गुजरात में जो फैब यूनिट तैयार कर रहे हैं पावर चिप कॉरपोरेशन ताइवान के साथ जॉइंट वेंचर में, उसके लिए उन्होंने सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग इक्विपमेंट के लिए ऑर्डर प्लेस कर चुके हैं। ये ऑर्डर तो उन्होंने टोक्यो इलेक्ट्रॉन को दिया है। टोक्यो इलेक्ट्रॉन ये फैब असेंबल करेंगे, फैब इंस्टॉल करेंगे और टाटा की एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग भी देंगे। इस फैब यूनिट में लगभग इक्यानवे हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे। एप्पल ने यह ऐलान किया है, उन्होंने टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ एक अग्रीमेंट साइन की है जहां से बारह हज़ार करोड़ का वो चिप्स वो टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स से खरीदेंगे।
टाटा की financial services company Tata Capital, जिसके कारण टाटा सन्स को ज़ीरो डेट कंपनी बनाना पड़ा, उस कंपनी ने बहुत कुंदा लाभ लाभ कमाया है, लगभग 2000 करोड़ का। टाटा ये ये जनरल इंश्योरेंस और टाटा ये ये लाइफ इंश्योरेंस, ये दोनों भी प्रॉफिट्स कमाए हैं। जनरल इंश्योरेंस में लगभग छः हज़ार छः सौ पिचासी रुपया और लाइफ इंश्योरेंस में एक हज़ार तीन सौ रुपया का प्रॉफिट्स हैं। ये सारे स्टॉक्स अनलिस्टेड हैं। टाटा न्यू जो डिजिटल कंपनी है, उसमें भी उन्होंने लॉसेस को कम किया है और लगभग एक हज़ार दो सौ करोड़ का लॉस है। बिग बास्केट में लॉस कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, अब एक सौ के करोड़ के आसपास की लॉस है। वन एम जी जो पिछले साल लॉस में थी, इस साल प्रॉफिट में पहुंच गई है, लगभग 22 करोड़ का प्रॉफिट है। टाटा रियलिटी अभी तक लॉसेस में है, लेकिन वो भी प्रॉफिट में आ जाएगी। इसके बारे में टाटा के पास टाटा एयरबस, टाटा बोइंग और एयरक्राफ्ट्स की पार्ट्स असेंबल करने की भी कंपनी है। इसका जिक्र मैं क्यों कर रहा हूँ, इस सारे कंपनी ऐसा अनलिस्टेड हैं, जब भी मन चाहे वो लिस्ट कर सकते हैं, पैसा रेज कर सकते हैं। अब दूसरा खबर ये है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने एमटीएनएल से बोल दिया है कि उनको हेयर कट नहीं दे सकते हैं। एमटीएनएल ने बोला था कि आप 60 परसेंट कैपिटल राइट ऑफ करें और सिर्फ 40 परसेंट की वन टाइम सेटलमेंट ले लें। तो सारे पब्लिक सेक्टर बैंक ने बोल दिया है कि आप स्पेशल केस नहीं बन सकते, तो आप गवर्नमेंट सेक्टर से हो तो हम ये डिस्काउंट खारिज कर लेते हैं, आपको डिस्काउंट नहीं देंगे। सो एम टी एन एल जो नवरत्न है, जिसको समय में फोर जी या फाइव जी लाइसेंस नहीं मिला, वो लॉस में चल रही है। इसके टर्न अराउंड करने के लिए अभी तक सरकार के पास कोई प्लान नहीं है। आज के लिए इतना ही। आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने की आग्रह करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।